One of the most awaited video, सबको इंतज़ार होता है इस वाले वीडियो का पिछले कुछ सालों से। द रीज़न इज़ ये एकमात्र ऐसा सोर्स आपको मिलेगा जिसमें पूरे दुनिया के, इंडिया के सारे एग्रीकल्चर के जो क्रॉप्स हैं उससे रिलेटेड डेटा मिलेगा कि प्रोडक्शन किसका क्या हुआ, क्योंकि प्रोडक्शन चेंज हो जाता है। सो, लगभग जो लेटेस्ट डेटा है वो मैं आपको दूंगा। बहुत सारी स्कीम्स वगैरह तो हम कहीं ना कहीं पढ़ लेते हैं, करंट अफेयर्स में पढ़ लेते हैं, लेकिन एग्रीकल्चर का ये वाला पोर्शन सबसे ज़्यादा मिसिंग होता है आपकी प्रिपरेशन में, कि यदि कोई क्रॉप्स के बारे में पूछ ले तो प्रॉब्लम आ सकती है। साथ ही साथ जब हम पल्सेस के बारे में बात करते हैं, दालों के बारे में बात करते हैं, तो दलहन में जो है एक दो पल्स याद आती हैं हमें, बाकी फिर पता ही नहीं लगता उनका production, type of pulses, actual में उनके नाम क्या हैं। नाम में भी हमें, यदि मैं आपसे कहूँ कि अरहर तूर दाल तो बस वो आता है, बाकी यदि चिकपी, हॉर्स ग्राम और ये ग्राम वो सब कुछ हमें कुछ नहीं पता होता है। सो ये सारी चीज़ों को हम आज हम लोग डिस्कस करेंगे प्रॉपर उसके डेटा के साथ। साथ ही साथ ऑयल सीड्स में कौन-कौन है, पाम ऑयल कल्टीवेशन को भी समझेंगे। ऑयल सीड्स के साथ बड़े-बड़े अलग-अलग तरह के नाम हैं, उनका इंडिया में क्या अपडेट है, साथ में बहुत सारी स्कीम्स हैं, कुछ टेक्नोलॉजी के बारे में डिस्कस करूंगा, लेकिन वो चीज़ें मैंने कम रखी हैं जो साल भर आप पढ़ते आए हो इनडायरेक्टली, लेकिन जो चीज़ मिस हो जाती है या तो आप नौ दस घंटे खुद दे लो या एक घंटे का ये वीडियो देख के काम खत्म कर लो, ठीक है। हो सकता है पढ़ते समय ऐसा लगे आपको कि फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन बहुत है, लेकिन आप पी वाई क्यूज़ देख लेना, आपको समझ आएगा कि क्वेश्चंस इनडायरेक्टली डायरेक्टली पूछे जाते हैं, इसलिए थोड़ा सा जो है इसको ध्यान से देखना है। आपको लगता है तो वीडियो टू एक्स पे देख लेना, वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा क्योंकि पीडीएफ नीचे जब आप डाउनलोड करोगे, नीचे मैं पीडीएफ दे दूंगा, वो पीडीएफ में कहाँ से क्या पढ़ना है वो तभी समझ आ पाएगा आपको जब आप इस वीडियो को पूरा ठीक से एक बार देख लेंगे। शुरू करते हैं। कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये ग्राफ को आप देखिए, पिछले कुछ सालों का ये ग्राफ है। अब ये एकदम से आपको हो सकता है कि ऐसे दिखाई ना दे, लेकिन इसमें आपको जो एक चीज़ आपको ऑब्जर्व करनी है यहाँ पर, वो ये करनी है कि नॉर्मली बात जब हम करें सबसे पहले तो ऑल इंडिया प्रोडक्शन का ट्रेंड वो बोल रहा है 2023-24 का। अब ये तो एकदम एस्टिमेटेड वैल्यूज़ जो है मैं दे रहा हूँ आपको, जो सरकार अभी एस्टिमेशन लगा रही है। तो ये जो ग्राफ आप देख रहे हैं, मतलब यदि हम बात करें फूड ग्रेन्स का, ऑयल सीड्स का, दालों का, पल्सेस का, सबका मिला लें तो ध्यान रखना अभी 23-24 में ऐसा एस्टिमेटेड है कि थोड़ा सा ये ग्राफ नीचे जा रहा है, लेकिन जो लास्ट ईयर 22-23 का यदि हम लोग देखें तो ध्यान रखना ये हायर प्रोडक्शन को दिखाता है। तो ज़्यादातर चांसेस हैं क्वेश्चन के ये वाले आने के कि 2022-23 में हम लोग प्रोडक्शन को यदि देखें तो बड़ा है, इस चीज़ को ध्यान रखना। टोटल फूड ग्रेन्स सब कुछ मिला के यदि हम लोग देखें तो ऑयल सीड्स और पल्सेस को मिलाओगे आप तो ज़्यादा कुछ इतना डिफरेंस नहीं है, लेकिन हाँ हम ये कह सकते हैं कि ये जो कलर आप देख रहे होंगे टोटल ऑयल सीड वाला, वो अब धीरे से थोड़ा सा कम होता हुआ दिखाई दे रहा है हमें, लेकिन नॉर्मली 2022-23 में सब लोगों ने एक तरह से आप कहो तो थोड़ा सा, हालांकि 22-23 तक तो ये सब कुछ ठीक है कि कंपेरेटिवली बराबर दिख रहा है, लेकिन एग्जाम में जब भी पूछेगा ना वो इन पुराने 4-5 सालों को लेकर पूछेगा वो, तो 4-5 सालों को जब लेकर पूछे तो ध्यान रखना ये सब इंक्रीजिंग ट्रेंड्स की ओर जा रहे हैं, ठीक है। ये सोर्सेज मेरे सारे जो भी हैं, ये जो इंडिया ईयर बुक है या एक तरह से आप कह सकते हो कि जो उपज एक तरह से पोर्टल बना हुआ है एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का मंत्रालय, इनका सबका जो है मैंने हेल्प लिया है, तो यहाँ से आपको ये कंटेंट मिल जाएगा। अब ऑल इंडिया प्रोडक्शन ट्रेंड यदि हम स्पेशली कुछ आ, अब ये देखो बहुत सारों का तो ज़्यादातर चेंजेस नहीं है, बराबर दिखाई दे रहा है हमें यहाँ पे, लेकिन दो तीन बातों को जो है थोड़ा सा ध्यान रखना है कि सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन, अब ये कलर की लाइन देखो तुम्हें कहाँ दिखाई दे रही है, ये कलर की लाइन आपको राइस, तो सबसे ज़्यादा हम प्रोडक्शन दी, अब ओवरऑल आपसे बात करें वो तो प्रोडक्शन के नाम पे यहाँ पर अच्छे से याद रखना है कि प्रोडक्शन हम लोग राइस का सबसे ज़्यादा है हमारे पास, जी सर, वीट के नाम पे। इनमें भी कल को बोले कि किन किन तीन चीज़ों का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन हमें देखने को मिल रहा है, तो अच्छे से याद रखना है कि इसमें हम लोग जो है बात कर रहे हैं फूड ग्रेन्स के बारे में, ठीक है, इस बात को जो है ध्यान रखना, मतलब आप ये मत भूलना ये प्रोडक्शन इधर आपको दिया हुआ है, तो इसके हिसाब से आप समझ सकते हो कि ये फूड ग्रेन्स का ज़्यादा प्रोडक्शन है। इसमें भी इधर आप देखोगे तो ये दो कलर कॉम्बिनेशन वो नॉर्मली आपसे पूछे तो राइस और वीट से हम पता लग रहा है, मतलब यदि अपने से पूछे भी कि वीट और राइस में कौन ज़्यादा है तो भाई साहब राइस ज़्यादा है, फिर वीट की बारी आ रही है। इन ग्राफ से आपको चीज़ें जल्दी समझ में आ जाएंगी। ये ईयर दिया हुआ है यहाँ पर 2023-22, तो ये थोड़ा सा कंपेरेटिवली डिक्लाइनिंग फेज दिख रहा है हमें, लेकिन ध्यान रहे ये एस्टिमेटेड वैल्यूज़ हैं जो सेकंड एडवांस एस्टिमेट आया हुआ है, बट जो 22-23 की बात करें तो ये सब इंक्रीजिंग ट्रेंड्स पर हैं, ये याद रखेंगे आप, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन भी हम देखेंगे तो राइस का कर रहे हैं, ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो मिस कर जाओगे आप लोग। इसके बाद में तीसरे नंबर पे भी आप आओगे तो यहाँ पर मेज़ दिया है हमने, मक्का का प्रोडक्शन हम देख रहे हैं। तो इनमें से एक ऐसा क्वेश्चन भी बन सकता है कि इनमें से कौन-कौन से क्रॉप्स हैं जिनमें सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन हम भारत में देखते हैं, तो हमें याद रखना है paddy, rice cultivation, wheat cultivation, फिर आएगा मेज़, ठीक है। ये तीन तो कम से कम याद रखिए आप। इसके बाद में इधर यदि हम लोग देखें नॉर्मली कैश क्रॉप्स की तरफ जाएं, ये तो हमारे फूड क्रॉप्स थे, अब हम कैश क्रॉप मतलब जैसे कॉटन के बारे में बात करें, ग्वारगम जो है, जूट वगैरह जो है, शुगर केन, टोबैको, तो अब यहाँ पर ये कलर दिखाई दे रहा है कि हम प्रोडक्शन के मामले में इनमें शुगर केन को ज़्यादा बढ़ावा दे रहे हैं, मतलब शुगर केन जो है वो बड़ा है 23 तक, उसके बाद ये जनरली आपको कम होता हुआ दिखाई देगा 22 एंड 23 में, ठीक है। तो इस चीज़ को जो है ध्यान रखना, ये इंक्रीजिंग ट्रेंड है और ये ग्राफ, ये पीडीएफ मैं आपको दूंगा तो आप आराम से और ऑब्जर्व कर लेना, बट ये चीज़ थोड़ी सी जो है पढ़ के जाना है यार, ये स्टेटमेंट के फॉर्म में आ सकती है। नाउ बात करेगा वो आपसे भैया ऑयल सीड्स के बारे में कि कौन सा ऑयल सीड है जो बहुत ज़्यादा, अब ऑयल सीड में ध्यान रखना है कि किसका प्रोडक्शन हम ज़्यादा कर रहे हैं, तो इससे हमें समझ में आ जाएगा इन लाइन कलर कॉम्बिनेशन से। तो ये कलर हमें दिखाई दे रहा है सोयाबीन का, तो सोयाबीन का प्रोडक्शन हम सबसे ज़्यादा करते हैं ऑयल सीड्स में, इस चीज़ को जो है थोड़ा सा ध्यान रखना है। फिर उसके बाद में ये कलर कॉम्बिनेशन हमें कहाँ दिखाई दे रहा है, रैपसीड, मस्टर्ड, सरसों, उसको हमें याद रखना है। और तीसरे नंबर का है सर मूंगफली दाना, ग्राउंडनट, तो इन चीज़ों को याद रखना। इनका सबका इंक्रीज हुआ है, बाद में जो है थोड़ा सा डिक्रीजिंग ट्रेंड्स दिख रहा है। तो कल को ऐसा एग्जाम में क्वेश्चन बन रहा है कि रिसेंट एस्टिमेट्स ये कहते हैं कि डिक्रीजिंग ट्रेंड्स है, तो हाँ ठीक है, याद रखना। थोड़ा सा ये ऑब्जर्वेशंस हैं, लेकिन ये स्टेटमेंट के फॉर्म में आएंगे, जो है थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग। Unacademy पर नए बैच प्रारंभ हो गए हैं, आप लोग घर बैठे इंडिया के टॉप एजुकेटर से पढ़ सकते हो, सारी प्रिपरेशन आपकी घर बैठे हो जाएगी, स्पेशली वो लर्नर जो नेक्स्ट ईयर जिनको एग्जाम देना है। ये कोड है मेरा S G Y T one zero, इस चीज़ को जो है थोड़ा अच्छे से आप लोग ध्यान रहे, जब भी सब्सक्रिप्शन लें you can use this code. और साथ ही साथ जो भी आपके इश्यूज़ हैं रिलेटेड विद द प्रिपरेशन की सिलेबस का कवरेज होना, एम सी क्यूज़, आंसर राइटिंग, ये सारी चीज़ें आपको जो है यहाँ तक मिलती चली जाएंगी। तो Unacademy पर आप सब्सक्रिप्शन, बहुत लर्नर इसका बेनिफिट ले चुके हैं, आप भी इसका बेनिफिट ले सकते हैं। तो अब तक हमने देखा ट्रेंड्स, समराइज़ कर लेते हैं जल्दबाजी में, इसमें आगे नहीं बढ़े, आराम से शांति से पढ़ना है। फूड ग्रेन, ऑयल और पल्सेस में इनमें देखेंगे तो सबसे ज़्यादा हम लोग किसको देख रहे हैं, हम लोग बात कर रहे हैं फूड ग्रेन्स को सबसे ज़्यादा ले जा रहे हैं, फिर ऑयल सीड्स, फिर पल्सेस, ठीक है। So food grains is greater than, यहाँ पर यदि हम लोग बात करें तो oil seeds is greater than pulses, इससे ये सीखने को मिला हमें, ठीक है। इस वाले ग्राफ से हमें क्या सीखने को मिल रहा है, ये वाले ग्राफ में जल्दी से हम क्विकली देखेंगे तो मतलब थोड़ा मैं समय ले रहा हूँ ताकि आप याद भी यहीं कर लो। तो इसमें अपने को याद रखना है कि राइस जो है वो ज़्यादा है, इसके बाद में वीट है, और वीट के बाद में यदि हम प्रोडक्शन देखेंगे तीसरे नंबर का तो यहाँ पर हमें मेज़ दिखाई दे रहा है, ठीक है। इस चीज़ को जो है थोड़ा सा ध्यान रखना है, मेज़। इसके बाद में ज़रा हम लोग मेज़ मतलब नॉर्मली ये चीज़ जो हम पढ़ रहे हैं मक्का। फिर बात करेंगे यदि हम लोग ऑयल सीड्स के बारे में, मतलब कैश क्रॉप्स के बारे में, तो हमें यहाँ पर शुगर केन ज़्यादा याद रखना है, शुगर केन जो है ज़्यादा दिखाई दे रहा है। इसके बाद में फिर जो है नेक्स्ट बारी जो आएगी वो कॉटन वगैरह के बारे में बात करेंगे हम लोग इसमें, ठीक है। इसके बाद में नीचे इधर आओगे आप तो यहाँ पर भी हम लोग देखें, ऑब्जर्व करें तो ये कॉम्बिनेशन हमें जो दिखाई दे रहा है वो किसका दिखाई दे रहा है, सोयाबीन का है। सोयाबीन का जो है ज़्यादा देखने के बाद फिर हम लोग इधर नेक्स्ट अभी आगे जैसे एस्टिमेट देख रहे हो आप तो इसमें हम लोगों को मस्टर्ड जो है वो बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, और उसके बाद में तीसरे नंबर पे हम लोग जो है ग्राउंडनट को रखेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ कुछ थी। लगभग इतना परसेंट याद रखना कि जो है नो नेट सोन एरिया, जो कुल हमारे भारत का जो क्षेत्रफल है उसमें से करीब करीब इतना हम इसके आसपास जो है अपने को याद रखना है कि नेट सोन एरिया के अंतर्गत जाता है, ठीक है। और दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना है कि इतने प्रतिशत फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा वर्क फोर्स हमारे भारत में एग्रीकल्चर और उससे अलाइड सेक्टर या उससे रिलेटेड सेक्टर से कनेक्टेड है, इस चीज़ को भी याद रखना। अब क्विकली आप लोग जल्दी से ये देखते जाएं।
ये एडवांस एस्टिमेट्स मैं आपको बता रहा हूँ, जो कि लगभग जो डेटा आपको मिल रहा है, ज़्यादातर चेंज होते हैं, कुछ कुछ जो होंगे वो बता दूंगा। जैसे अभी इसी में बताऊंगा आपको क्या क्या चेंज है। कॉटन को हम लोग टन में ना करते हुए, ये उसकी यूनिट है, ये थोड़ा सा याद रखना, B A L E S one bale करके जो हम बोलते हैं, ये लगभग लगभग एक सौ सत्तर किलो के आसपास होता है, तो कभी कभी ये भी प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। तो राइस में इस समय हम यूपी को देख रहे हैं। इंटरेस्टिंग चीज़ है, तेलंगाना बीच में आ रहा है, क्योंकि आप पुराना डेटा देखोगे ना तब तक तो हमें पता था कि भाई जो है आ, वेस्ट बंगाल सबसे ज़्यादा इक्कीस बाईस तक यदि हम लोग चलें, वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश, पंजाब, तेलंगाना, उड़ीसा, हम ये नॉर्मली पढ़ते आए हो आप लोग। लेकिन थोड़ा ध्यान रखना है कि एडवांस एस्टिमेट्स पूछ रहा है या रिसेंटली की बात पूछ रहा है, तो तेलंगाना जो है इसमें इस बार थोड़ा सा आगे जाता हुआ हमें दिखाई दे रहा है, फिर पंजाब है, फिर वेस्ट बंगाल है। तो प्रोडक्शन के मामले में जो है थोड़ा सा आप लोग ऑब्जर्व करें तो वेस्ट बंगाल और उसके बाद में नॉर्मली यदि हम इधर बात करें तो 15.27 और ये जो डेटा दिखाई दे रहा है आपको, ये पुराना भी आप देखोगे तो भी आपको समझ में आ जाएगा कि नॉर्मली प्रोडक्शन के मामले में वेस्ट बंगाल कंपेरेटिवली आगे रहा है, बट अब जो है कंपेरेटिवली उत्तर प्रदेश, तेलंगाना, पंजाब और इसको जो है थोड़ा याद रखना, ये जो रिसेंट डेटा है ये सरकारी वेबसाइट पे मिल जाएगा आपको। Now coming to the wheat production, wheat production में हमें पता है जो हमेशा है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, ये हमें देखने को मिलता है। ठीक है, आगे मैं रबी खरीफ का भी आपको सब हिंट दे दूंगा, तो उस चीज़ से आप बेफिक्र रहें, ताकि लास्ट में एक लिस्ट भी बना दी है मैंने रबी खरीफ क्रॉप्स की, तो दिक्कत नहीं रहेगी। ये कुछ बेसिक चीज़ें जो आपको हर बार एग्जाम में काम आएगा। नेक्स्ट वन इज़ ग्राम चना। मध्य प्रदेश में चना आगे रहेगा, मतलब ये थोड़ा सा याद रखें, महाराष्ट्र और फिर राजस्थान, ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण तीन कंट्री। एक बार फिर से देख लो, यूपी को हमें अभी फ़िलहाल राइस प्रोडक्शन में एडवांस एस्टिमेट्स में लेके जाना है, जी हाँ, लेकिन ध्यान रहे इन जनरल वो 2022-23 के बारे में पुराना भी पूछे तो उसमें फिर वेस्ट बंगाल वगैरह, तो मैंने दोनों चीज़ें आपके सामने यहाँ पर रख दी हैं। मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और राजस्थान, इनको जो है थोड़ा सा याद रखना है किस चीज़ में, ग्राम के प्रोडक्शन में। ऐसे बाजरा में याद रखें राजस्थान अक्सर पता होता है, ये नॉर्मल, ये कोई ज़्यादा चेंज नहीं हो रहा। बाजरा के बाद में इसमें, राजस्थान के बाद में इसमें उत्तर प्रदेश आएगा। इसके बाद में मेज़, मक्का, मक्का में यदि हम लोग देखें तो मक्का में यहाँ पर एडवांस एस्टिमेट्स हम लोग बात कर रहे हैं, लेकिन ध्यान रखना यहाँ पर कर्नाटका है लास्ट ईयर तक, तो कर्नाटका पहले रखेंगे और उसके बाद में फिर जो है आप आगे रख सकते हैं, तो कर्नाटक को थोड़ा सा मेज़ में आगे रखेंगे अभी हम लोग। इसके बाद में रागी प्रोडक्शन में यदि हम लोग जाएँ तो रागी में कर्नाटक को ही याद रखना है, ये अच्छे से याद रखेंगे हम लोग। स्मॉल मिलेट्स, जो अब मिलेट से याद आया, अभी आप पढ़ना चाहें तो उसको ठीक है, नहीं तो मैं एक मिलेट्स का सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, वहाँ पर पढ़ लेना। लेकिन अभी फ़िलहाल मिलेट्स में स्मॉल मिलेट्स पे मोटे अनाज जो होते हैं आपके, वो मध्य प्रदेश इसमें हम लोग आगे रखेंगे। बार्ले का जो डेटा है उसमें राजस्थान को आगे याद रखेंगे हम लोग, उसके बाद में उत्तर प्रदेश और फिर मध्य प्रदेश, इसको याद रखना है। तुर दाल जो है हमारी, उसमें कर्नाटक आगे रहेगा, हालांकि ये मैंने अलग से पूरा प्रोवाइड किया हुआ है, आगे जाके आपको पता लगेगा इसमें। चना हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। उड़द, उड़द की दाल सुना होगा आपने, मध्य प्रदेश इसमें आगे रहेगा। एग्ज़ाम में ये लोग इस तरह के क्वेश्चंस आ चुके हैं। लेंटिल, मसूर जिसे हम कहते हैं, इसमें मध्य प्रदेश को हम लोगों को आगे रखना है, उत्तर प्रदेश और फिर वेस्ट बंगाल। इसके बाद में शुगर केन में नो डाउट उत्तर प्रदेश आगे रहेगा, महाराष्ट्र रहेगा। इसमें मैं थोड़ा सा क्विकली तेज़ चल रहा हूँ ताकि ज़्यादा आपको वैसे भी नॉलेज बस ये पीडीएफ से आप कंसिडर कर सकते हैं, जहाँ समझाने वाली चीज़ें होंगी वो हम लोग डिस्कस करेंगे। कॉटन में गुजरात को हमें आगे रखना है, फिर महाराष्ट्र आएगा, फिर तेलंगाना, इस तरह से ये याद रखेंगे हम लोग। जूट में वेस्ट बंगाल को याद रखना है हमें, ठीक है, अच्छे से याद रखना है ये बिहार उस रीजन में, चूँकि हमें पता है कि जूट को जो है दलदल वाली मिट्टी चाहिए होती है। जी सर, पटसन जिसे हम कहते हैं गोल्डन फाइबर, तो वो उधर ही आपको सुंदरबन और बिहार गंगा नदी के आसपास के क्षेत्रों में। ऐसे ही एक फाइबर है ये, इसमें बिहार हम लोग को मेस्टा याद रखना है और वेस्ट बंगाल वगैरह को याद रखना है। कुछ बेसिक चीज़ें हैं और जो यहाँ पर आप लोग याद रख सकते हो, जैसे टोबैको पूछेगा तो टोबैको में ध्यान रखना है सर हमें कि जो गुजरात है उसको अच्छे से याद रखें। जी सर, सो गुजरात में भूलना नहीं है, गुजरात के बाद आंध्र प्रदेश आएगा। इसके बाद में जो है पोटैटो के बारे में बात कर रहे हैं हम लोग, तो पोटैटो में नॉर्मल सी कहानी है जो है कि इसको यूपी याद रखिएगा, यूपी और वेस्ट बंगाल को अच्छे से याद रखना है अपने को। इसके बाद में ऑनियन के बारे में पूछ ले वो कभी क्वेश्चन, तो महाराष्ट्र जो है आगे रखना है। टोमेटो में मध्य प्रदेश है, ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग पार्ट हो सकता है। कोकोनट, ये क्वेश्चन आए हैं, कर्नाटक, केरला और तमिलनाडु, अच्छे से याद रखना है कर्नाटक, ठीक है। मिल्क प्रोडक्शन में उत्तर प्रदेश आगे है, फिर राजस्थान है, फिर मध्य प्रदेश है। ओवरऑल वर्ल्ड में देखोगे तो इंडिया की रैंक फर्स्ट है। ये अभी थोड़ी देर आपको ये सब रैंकिंग्स वगैरह जो हैं, ये आगे जितने भी बोर्ड्स वगैरह हैं सब कुछ मैं इसमें कवर कराऊंगा, तो थोड़ा सा जल्दबाजी मत करना वीडियो छोड़ने की, चीज़ें आपको काफ़ी कुछ इसमें मिलेंगी। फिश प्रोडक्शन में ओवरऑल यदि हम लोग बात करें, ध्यान से सुनना, मछली पालन में आंध्र प्रदेश आगे है, वेस्ट बंगाल आगे है, लेकिन सिर्फ अंदर ज़मीन मतलब कॉन्टिनेंटल पार्ट बात करें, समुद्र किनारे को छोड़ दें, समुद्र किनारे में जाओगे तो गुजरात, केरला, फिर तमिलनाडु आ रहा है। और इनलैंड में यदि हम लोग देखेंगे तो आंध्र प्रदेश, वेस्ट बंगाल और यूपी, इस चीज़ को भी जो है याद रखना है। जैसे कोस्टल एरिया वगैरह सबको मिला लोगे आप मरीन सिस्टम में तो फिर गुजरात है, धरती अंदर पॉन्ड्स लेक वगैरह में चले गए तो ये है। इसके बाद में जैसे हम लोग बात करेंगे, कभी-कभी ये यहाँ से भी क्वेश्चन आजकल आने लगे हैं, मसाले वगैरह स्पाइसेस जो हैं, ब्लैक पेपर, काली मिर्च में कर्नाटक को आगे रखना है हम लोगों को, जी सर। उसके बाद में जिंजर जो है उसमें मध्य प्रदेश आगे है। टर्मरिक महाराष्ट्र, तेलंगाना और कर्नाटक बहुत इंपॉर्टेंट है, टर्मरिक बोर्ड की स्थापना होने वाली, वो आप अपन आगे पढ़ेंगे। क्यूमिन सीड्स जीरा राजस्थान गुजरात है। फेनुग्रीक मध्य प्रदेश, राजस्थान और Gujarat. By the way fenugreek को हिंदी में क्या कहते हैं कमेंट में बताओ आप लोग। क्लोव लौंग के लिए हमें तमिलनाडु याद रखना है। टेमरिंड में हम लोगों को तमिलनाडु, कर्नाटक, केरला, ठीक है जी हाँ। इमली, नटमेग केरला को हम लोग आगे रखेंगे, इस चीज़ को जो है थोड़ा सा ध्यान रखना। कुछ ना समझ आए तो इसकी एक इमेज देख लेना आप भले क्विकली।
पर ये जो कुछ कुछ जो है, जैसे टर्मरिक का एग्जाम में आ सकता है, फेनुग्रीक ये आ सकता है। इसके बाद में जो नॉर्मली क्लोव वगैरह है वो आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इस चीज़ को जो है थोड़ा सा ध्यान रखना। आगे बढ़ेंगे हम लोग। इसके बाद में जो नॉर्मली एलमंड वगैरह के बारे में पूछ सकता है, तो वो याद रखना है अपने को, जम्मू कश्मीर में रखना है। कैश्यू नट्स में महाराष्ट्र, ये इंटरेस्टिंग, कुछ बच्चे साउथ में कहीं चले जाएंगे लेकिन ध्यान रखना काजू वगैरह जो है आपको इधर मिलेगा। कोकोआ प्रोडक्शन जो है वो आंध्र प्रदेश और ये केरला, चॉकलेट वॉकलेट बना लो गाइस, ठीक है। तो इसको जो है थोड़ा सा अपने को ध्यान रखना। रबर में केरला, तमिलनाडु को याद रखेंगे अपन। वर्ल्ड में जाओगे तो थाईलैंड, इंडोनेशिया आगे रहेगा, केरला रबर, ठीक है। एवरग्रीन फीचर है, ज़्यादा बारिश चाहिए, सारी चीज़ें अच्छे से याद रखना। कॉफ़ी में कर्नाटक को आगे रखेंगे, केरला को, वर्ल्ड में ब्राज़ील को। चाय में, टी में असम, वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु, दार्जिलिंग वगैरह याद होगा वेस्ट बंगाल का तो। वर्ल्ड में चाइना, इंडिया। इनफैक्ट याद रखना कांगड़ा वैली हिमाचल प्रदेश में भी आपको चाय देखने को मिलती है। सुपारी ले लो गाइस, सो अरिका नट में ये मलेशिया का नेटिव है, लेकिन भारत में कर्नाटक, केरला आगे है, ठीक है। इंडिया लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है वर्ल्ड में। ऑयल सीड्स वाले बारे में बात करें, जो कुल टोटल जो भी ऑयल सीड्स के बारे में मैं आपको बता रहा था, ओवरऑल देखोगे तो राजस्थान आगे फिर एमपी आगे। नाउ वर्ल्ड के प्रोडक्शन के बारे में भी वो थोड़ा बहुत परेशान कर सकता है। वीट में कौन आगे है, तो भैया चाइना आगे है, फिर इंडिया का नंबर आता है। मक्का, मेज़ यूएसए, चाइना याद रखना है अपने को। बार्ले रशिया और ऑस्ट्रेलिया, ये राइस आ सकता है भैया चाइना इंडिया। कॉटन में चाइना इंडिया, दाल में भारत आगे रहेगा। ऑयल सीड्स याद रखेंगे हम, ऑयल सीड्स को अच्छे से याद रखना है। ब्राज़ील, ठीक है। सोयाबीन में अक्सर यूएसए दिखता था, लेकिन अब रिसेंट डेटा थोड़ा सा यहाँ पर बदलाव दिखेगा आपको, ब्राज़ील ज़्यादा हो गया है थोड़ा सा यूएसए से। सनफ्लावर सीड्स में ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बन सकता है, रशिया आ गया यूक्रेन से। रेपसीड, मस्टर्ड ऑयल वगैरह में इसमें Canada, China. Copra oil seeds मतलब ये कोकोनट जो है, आ, इसमें याद रखना फिलीपींस और इंडोनेशिया आगे है। पाम ऑयल में इंडोनेशिया और मलेशिया आगे, ये यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। शुगर केन ब्राज़ील और इंडिया, कुछ बच्चे कंफ्यूज होते हैं, शुगर प्रोडक्शन में, शक्कर को बनाने में भारत आगे मिल जाएगा तुम्हें, लेकिन शुगर केन कल्टीवेशन में ब्राज़ील आगे। आगे बढ़ेंगे अब हम लोग, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो है अब डिस्कस करेंगे हम लोग, एंड that is दालों के बारे में। पल्सेस नाम ही नहीं पता होते हैं हमें, तो पहले तो तुम दो मिनट लगेगा अच्छे से पढ़ लो। कई बार सुनते हो तुम चिक पी, असल में वो ग्राम ही होता है, चना दिख रहा है। पिजन पी तोर होता है वो, ठीक है। क्लस्टर बीन ग्वारगम जिसे हम कहते हैं, ग्वार, ठीक है। हॉर्स ग्राम कुल्ठी जिसे कहा जाता है, हॉर्स ग्राम, ठीक है, अच्छे से देख लो इसको भी। मोठ बीन इसको भी देख लो। उसके बाद में फील्ड पी जो नॉर्मली आप यहाँ पर ये ऑब्जर्व कर पा रहे हैं, मटर वगैरह देखते रहते हैं जो। उड़द बीन, उड़द अक्सर सुना होगा आप लोगों ने। इनफैक्ट उड़द के लिए आप इसे ब्लैक ग्राम भी कहते हैं, उड़द को ब्लैक ग्राम भी कहते हैं, ठीक है। काउपी, ये लोबिया जो हम कहते हैं जिसे, ठीक है। राजमा दिखाई दे रहा होगा। और जो लेथेरस केसरी का जिसे बोला जाता है, खेसरी करके, अभी आपके रीजन में किसी ने देखा हो नहीं देखा हो देख लीजिए इसे। मूंग, मूंग अक्सर जो हम लोग देखते हैं। इसके बाद में ये जो लेंटिल, लेंटिल्स में नो डाउट यहाँ पर आप देख सकते हो, लेंटिल के लिए मसूर शब्द हम अक्सर यूज़ करते हैं। पीस मटर, रेड ग्राम, पिजन पी, ये इसको हम लोग जनरली ये पिजन पी इधर दिखाया था मैंने आपको, ये तो इसे रेड ग्राम भी बोला जाता है। सोयाबीन, सोयाबीन पता है आपने को। किडनी बीन, तो किडनी बीन को भी आप लोग याद रख सकते हो, मोथ जिसे हम लोग कहते हैं। उसके बाद horse gram, green gram, green gram में मूंग हो जाता है, ठीक है। काऊ पी को अच्छे से याद रखना है। लोबिया जो हम लोग कह रहे थे, तो इसको शांति से एक बार ऑब्जर्व कर लेना है। कई बार क्या है, ये नाम एग्जाम में तुम पी वाई क्यू चेक करना, ब्लैक ग्राम आ रहा है पता ही नहीं, हॉर्स ग्राम आ रहा है, चिक पी आ रहा है, पिजन पी आ रहा है, नहीं समझ आता क्या है, पर वो थोड़ा सा इनको ऑब्जर्वेशन करो और पढ़ के जाना। और ये वीडियो तुम्हें नेक्स्ट ईयर वालों को भी काम आएगा। अब बात करेंगे हम लोग इनके प्रोडक्शन के बारे में। जैसे चिकपी जो ग्राम था, वैसे टोटल पल्सेस में ओवरऑल यदि हम लोग बात करें तो एमपी को आगे रखेंगे, महाराष्ट्र फिर राजस्थान है। चिकपी यहाँ आर के आर ये सब क्या है, रबी एंड खरीफ क्रॉप। देखो ध्यान से समझ लो एक बार में, एक रबी क्रॉप होता है और एक खरीफ क्रॉप होता है। इसको याद रखने के तरीके मैं अक्सर समझाता हूँ। खरीफ से आप ऐसे याद करो, खराब हो गई फसल। फसल कब खराब होती है? जब ज़्यादा बारिश हो जाए। ज़्यादा बारिश में अक्सर सुनते हो आप। तो बारिश में जो रेनी सीज़न है हमारा, रेनी सीज़न भारत का पता है ना आपको कब होता है कि भाई जो जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर के मंथ में जो बारिश आएगी उस दौरान फसल होती है खरीफ, और ये होता है रबी विंटर सीज़न वाली फसल, ध्यान रखना। अब इसके हिसाब से तुम खुद लॉजिक लगा लो आराम से, शांति से, शांति से ऑब्जर्व करो कि खरीफ क्रॉप को कि वो होगा जिसमें टेम्परेचर उस टाइम क्या रहता है, ज़्यादा ही रहेगा। रबी क्रॉप में टेम्परेचर क्या रहेगा, कम, क्योंकि वो विंटर सीजन के बारे में बात कर रहा है। तो ऐसे आप कनेक्टिविटी के साथ पढ़ सकते हो। तो जैसे आप कल को बोले जो भी क्रॉप ठंड में लग रहे हों, अब ठंड में वैसे भी बारिश इतनी नहीं होती है, तो उनको पानी की रिक्वायरमेंट भी क्या हो गई, कम हो गई, हंड्रेड सेंटीमीटर से कम हो जाएगी। और खरीफ में जो भी क्रॉप लग रहे हैं उनको वाटर की रिक्वायरमेंट क्या होगी, हंड्रेड सेंटीमीटर से ज़्यादा, उस समय गर्मी भी बहुत रहेगी। तो जो टेम्परेचर जिसमें ज़्यादा हो, रेनफॉल जिसमें ज़्यादा हो, जी सर, वो सब खरीफ कैटेगरी की बात कर रहे हो। टेम्परेचर कम, रेनफॉल कम जिसको चाहिए हो, बारिश पानी कमी जिसमें चाहिए हो, वो रबी हो गया। और बचा हुआ जायद तो आपको पता है समर सीजन की कहानी है। तो ये थोड़ा सा बेसिक जो है आप आउटलाइन याद रखना।
सो चिक पी जो है उसमें एमपी आगे है, ध्यान अच्छे से रखना है। पिजन पी महाराष्ट्र, ये अच्छे क्वेश्चन बन सकते हैं। रबी क्रॉप बेसिकली रखते हैं इसको हम, खरीफ रबी दोनों में लगा देते हैं किसान तो। मूंग बीन जो है सभी उसमें चल जाता है, राजस्थान एमपी आगे है, ये ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे। उड़द जो है एमपी में आगे है, लेंटिल मसूर मसूर जो कह रहे थे वो एमपी में हम लोग याद रखना है। फील्ड, कुछ बच्चे कहें इतना कैसे याद होगा, देखो भैया कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो तुम्हें एक्चुअल में लोगों से अलग करेंगे, तो मैं आपसे कह रहा हूँ एक दो बार पढ़ोगे समझ में आ जाएगा। और अभी मैंने इसीलिए दिया है वीडियो कि थोड़ा लास्ट लास्ट में कुछ कुछ याद तो रह जाएगा, बस ये है। अब ये एटलीस्ट याद रख सकते हो तुम, टोटल पल्सेस वाला। उसके बाद में हॉर्स ग्राम आपको कर्नाटक में देखने को मिलेगा। कुछ जो थोड़े अलग प्रकार के आपको दे रहे हैं, दिखा रहे हैं, देखो कर्नाटक दिख रहा है, ठीक है। उसके बाद में ये राजमा वगैरह में महाराष्ट्र आ गए, काऊ पी में पंजाब याद रखना, इसमें भूल तो नहीं गए तुम लोग, ये काऊ पी, इसको भी जो है थोड़ा सा याद रखना। क्लस्टर बीन जो ग्वार है उसे अपने को याद रखना है, राजस्थान गुजरात, ये उसमें भी यूज़ होता है शेल गैस को एक्सट्रैक्ट करने में। जी हाँ, शेल गैस जब निकालते हैं तो उसमें पानी के साथ इसको मिलाया जाता है ग्वार गम को, ताकि थोड़ी पानी की थिकनेस बेहतर हो जाए और गाढ़ा हो जाए पानी, प्रोडक्ट और ज़्यादा प्रेशर से हम लोग जो है अंदर तक पहुंच जाएं धरती के। खैर ये एक बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग चीज़ है, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, आपको जो है थोड़ा सा ध्यान रखना है। सबसे पहली चीज़ तो याद रखना है कि ओवरऑल क्रॉप का कंट्रीब्यूशन पूछ सकता है टू द पल्स कंट्रीब्यूशन, मतलब ये कि नॉर्मली वो आपसे बोल सकता है यहाँ पर कि कौन से क्रॉप्स हैं जिसका पल्सेस में ज़्यादा योगदान है। तो ग्राम है, तुअर है, उड़द है, मूंग है, एटलीस्ट तीन चार आप लोग याद रखना। इनका प्रोडक्शन का जो प्रतिशत देखोगे आप तो वो भी आपको समझ में आ जाएगा इससे। तो कल को बोले कि दालों में किसका सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है, तो ग्राम का, तुअर का, उड़द का, फिर मूंग का, ठीक है। फिर खरीफ पल्सेस और रबी पल्सेस दोनों में से किसका योगदान ज़्यादा है, तो वो भी तुम जो लोगों को जो है थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा कि भैया नॉर्मली यदि हम लोग देखेंगे तो ओवरऑल खरीफ और रबी फसल, अब देखो कैसे ग्राम जो है, चना जो है आपका, नॉर्मली यदि आप ऑब्जर्व करोगे ये चना जो है ये रबी फसल है, ठंड में लगाया जाता है, और चना वैसे ही आगे है, तो इसीलिए प्रतिशत रबी क्रॉप का जो है वो ज़्यादा हो गया, चने का प्रोडक्शन ज़्यादा है, तो रबी जो है, रबी क्रॉप जो है वो ज़्यादा होगा किससे, रबी क्रॉप जो है वो ज़्यादा होगा किससे, खरीफ वाले से, ओवरऑल कंट्रीब्यूशन पूछे तो, फसलों के बारे में पूछे तो। और नॉर्मली क्रॉप के बारे में पूछेगा तो क्रॉप के बारे में यदि वो पूछेगा तो अच्छे से याद रखना, क्रॉप में ग्राम अपने को आगे रखना है, ठीक है। अब इसके बाद बात करेंगे हम लोग, ये स्लाइड बहुत काम की है, इसमें हम लोग ऑयल सीड्स के बारे में बात करेंगे। पहले इमेजेस देख लो, मस्टर्ड पता है, सोयाबीन पता है आपको, ग्राउंडनट पता है, ठीक है। उसके बाद में कैस्टर सीड, ये तिल है, सेसमम जिसे हम कहते हैं, सनफ्लावर सीड, लिनसीड, कुसुम, ये फ्लावर होते हैं ये भी, नाइजर सीड। अब इनका आपको पूरा यहाँ पर मैंने टेबल दे दिया है। ग्राउंड नट में गुजरात आगे है, फिर राजस्थान की बारी है। कैस्टर सीड्स जो होते हैं आपके, कैस्टर सीड्स ये दिख रहे हैं ऊपर, कैस्टर सीड्स ये वाले, इसमें गुजरात, फिर राजस्थान, फिर तिलहन में तिल में मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, नाइजर सीड में आपको याद रखना है उड़ीसा, छत्तीसगढ़। सोयाबीन में अभी जो है रिसेंट आप देखोगे तो काफ़ी बदलाव हमें जो है दिखाई दे रहे हैं। जी हाँ, महाराष्ट्र फिर मध्य प्रदेश, कहते तो बोले सोया स्टेट मध्य प्रदेश को सर, अब तो थोड़ा सा जो है बदलाव दिख रहे हैं। राजस्थान तीसरे नंबर पे, सनफ्लावर में कर्नाटक, आंध्र, ये अच्छे क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। होप कि यहाँ तक आपको चीज़ें, अब ये डेटा आप खुद निकालने बैठोगे बहुत समस्या है सर, इसलिए थोड़ा सा एक बार सुन लो और एक बार पीडीएफ वो कर लेना। रेपसीड मस्टर्ड में राजस्थान को आगे रखेंगे हम लोग, फिर उत्तर प्रदेश, फिर मध्य प्रदेश। सेफ्लावर उसमें महाराष्ट्र, कर्नाटक, तेलंगाना, और लिनसीड में मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान। इसको जो है थोड़ा सा आप लोग ये डेटा को जो है अच्छे से शांति से ऑब्जर्व करना। मुझे पता है एकदम पढ़ोगे तो तकलीफ होगी, लेकिन एक दो बार आप ऑब्जर्व करोगे चीज़ें क्लियर होने लगेंगी धीरे धीरे, ठीक है। एटलीस्ट आप ग्राउंडनट इसमें पढ़ सकते हो, नहीं कुछ तो, ठीक है। ये तिल के बारे में मध्य प्रदेश आगे है, ठीक है। सोयाबीन में महाराष्ट्र को रखेंगे हम लोग। सनफ्लावर का कर्नाटक है। तीन चार बार पढ़ोगे ऐसे कोई दिक्कत नहीं, कुछ नहीं होना है। मस्टर्ड में इधर राजस्थान, उत्तर प्रदेश, सरसों वगैरह जो हम कहते हैं। तंबाकू का प्रोडक्शन पूछ सकता है तो गुजरात आगे जाता ही है, पता है आपको, आंध्र प्रदेश है। फिर आपका ये नॉर्मली उड़ीसा है, और हेम्प में उड़ीसा, उत्तर प्रदेश और कर्नाटक। जी सर। भांग, ग्वार सीड, ग्वारगम, राजस्थान, हरियाणा, जो अभी मैंने बताया था आपको। इसके बाद में एक चीज़ और याद रखना है, ऑयल पाम में ओवरऑल यदि हम लोग देखें ऑयल पाम वाला, तो आंध्र प्रदेश को आगे रखना है ना, फिर तेलंगाना को। उधर हम लोगों ने वर्ल्ड वाले में आपको याद होगा, वर्ल्ड वाले में भूले तो नहीं हूँ, एक मिनट रुकिएगा बताता हूँ, दो मिनट। इंडोनेशिया और मलेशिया के बारे में बात की थी हमने, देखो इधर वर्ल्ड में इंडोनेशिया और मलेशिया, तो यहाँ पर इस चीज़ को भी अच्छे से याद रखना है। तो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, केरला जो है पाम ऑयल ग्रोइंग स्टेट्स में आएगा। उसके बाद में वर्ल्ड में भी जाओगे तो इंडोनेशिया, मलेशिया, ये हम लोग पढ़ चुके हैं। आगे बढ़ते हैं। एमएसपी जो है आपका मिनिमम सपोर्ट प्राइस, खरीफ क्रॉप में देखोगे तो सबसे ज़्यादा सेसमम का है, फिर मूंग का है, फिर नाइजर। ये क्वेश्चन बन सकता है, ये मिस हो जाएगा आपसे, ये ऑब्जर्व, ये फैक्ट अच्छे से याद रखना। सबसे ज़्यादा तिल को पैसा मिल रहा है सर, उसके बाद में मूंग को। रबी क्रॉप में जाओगे तो मसूर, फिर सेफ्लावर, फिर रेपसीड, ये हाईएस्ट पैसा इसमें है एमएसपीज।
फिर आता है बोर्ड की कहानी, ये भी नहीं समझ आते, कई बार पढ़ते साल भर हो लेकिन इकट्ठा कहीं नहीं लिखा है। कॉफ़ी बोर्ड बेंगलोर में है, rubber board Kottayam Kerala, tea board Kolkata, headquarters मिलेंगे तुम्हें इसके। जोरहट, कुनूर, तीन जगह आपको ये मिलेगा। टोबैको बोर्ड जो है ये गुंटूर, स्पाइसेस बोर्ड कोची, ये इनके ईयर भी हैं। और सबसे इंटरेस्टिंग बात, ये सब के सब आपको जो है मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स इसके अंतर्गत दिखाई देंगे। एक टर्मरिक बोर्ड के बारे में भी न्यूज़ में है, वो भी इसी मंत्रालय के अंतर्गत आएगा। अब आएगी बात इसमें national bee keeping honey mission, मधुमक्खी पालन जो शहद मिशन है, ये लास्ट ईयर भी मैंने बताया था लेकिन पढ़ के जाना। सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है। नेशनल बी बोर्ड का गठन किया गया था 2006 में, उसके द्वारा ये इंप्लीमेंट किया जाएगा। सीधी सी कहानी है, हनी प्रोडक्शन को बढ़ाना है, प्रोडक्शन भी बढ़ा है, एक्सपोर्ट भी बढ़ा हुआ है, ठीक है, भारत में। पंजाब, यूपी, महाराष्ट्र, अभी मैं आपसे पूछ लूँ शहद कहाँ उत्पादन किया जाता है तो कई बार हमसे नहीं बनेगा, लेकिन अब थोड़ा सा इसको ध्यान रखना है। इसके बाद में हॉर्टिकल्चर बोर्ड के बारे में पूछे वो आपसे, और कोकोनट डेवलपमेंट बोर्ड और बी बोर्ड, ये तीनों की कैटेगरी जो है एग्रीकल्चर फार्मर वेलफेयर मंत्रालय में जाएगी। ये एक स्टेटमेंट यहीं से आ जाता है कि कौन किसके अंतर्गत है, ठीक है। गुरुग्राम में इसका हेडक्वार्टर है, कोची केरला में अपने को याद रखना है, और नॉर्मली ये बी बोर्ड अभी मैंने आपको बता दिया है, तो इस चीज़ को जो है थोड़ा सा ध्यान रखें आप कि ये मंत्रालय इनका जो है एग्रीकल्चर एंड फार्मर वेलफेयर के अंतर्गत ही रखेंगे, ठीक है। उधर कॉमर्स है और उसमें कौन कौन से आ रहे थे वो भी पता होने चाहिए अपने को। Coffee, rubber, tea, tobacco, spices, ठीक है, भूलना नहीं है बिल्कुल भी किसी भी प्रकार से। आगे बढ़ेंगे। अब जो नेशनल फिशरीज डेवलपमेंट बोर्ड है 2006 में आया था। कई बार एग्जाम में हमारे लिए प्रीलिम्स एग्जाम में ईयर काम का नहीं है, लेकिन हाँ ध्यान रखना है किस मंत्रालय के तहत है, fisheries and animal husbandry. National dairy development, देखो फिशरीज और डेयरी डेवलपमेंट को अच्छे से याद रखना है, ये आनंद गुजरात में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। आगे बढ़ेंगे हम लोग। अब मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल में कौन कौन से आते हैं? Central silk board Bangalore, jute board Kolkata, 2008 में जूट एक्ट के तहत इसको बनाया गया था। तो इस चीज़ को जो है थोड़ा सा अपने को ध्यान रखना है। इसके साथ साथ स्टैचुटरी स्टेटस भी है जो फैशन एन आई एफ टी से रिलेटेड है, उससे रिलेटेड याद रखना। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, इसको बनाया भी गया था, एक टेक्सटाइल कमेटी जो गठित की गई थी, उसके बाद जो है इसका कनेक्शन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। सो अच्छे से याद रखना, मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल्स में सिल्क बोर्ड भी आता है, जूट बोर्ड भी आता है, और जो एन आई एफ टी है फैशन से संबंधित वो भी इसके अंतर्गत आएगा। यहाँ से एक एक दो दो स्टेटमेंट्स कभी-कभी प्रीलिम्स में परेशान कर सकते हैं। क्वायर बोर्ड जो है ये कोची अलापुजा में इसका हेडक्वार्टर है। इसका मंत्रालय small medium enterprises statutory organisation. Coir क्या होता है? कोकोनट फाइबर, अच्छे से याद रखें।
अब बात करेंगे हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं जब हम प्रोडक्ट्स, तो जो संस्था है, जी हाँ, वो है agriculture processed food products and export authority. ये है वो 1985-86 में इसका गठन किया गया। ये फ्रेश वेजिटेबल, फ्रूट्स और भी जो यदि आप देखोगे meat products, poultry, dairy products, biscuit, honey, cocoa, alcoholic और ये जितने भी ग्राउंडनट, ग्वारगम वगैरह, फ्लोरिकल्चर, ये सारी चीज़ों को जब एक्सपोर्ट करना होता है तो ये अथॉरिटी रहेगी। शुगर का इंपोर्ट जो है और ये जो कहानी है शुगर से संबंधित भी, इनका ही इसमें कनेक्शन है शुगर का भी, ठीक है। क्या प्रोडक्ट मॉनिटर नहीं होते हैं, वो क्वेश्चन आ सकता है। Tobacco, coffee, tea, spices, rubber, marine products जो हैं, क्यों? क्योंकि इनके अपने बोर्ड्स बने हुए हैं, तो वो याद रखना है आपको, ठीक है। इसके बाद में ये जो दिखाई दे रहा है marine products export development authority है, उसका मरीन प्रोडक्ट से रिलेशन है, तो जैसे एग्रीकल्चर प्रोडक्ट है तो उसका वो नहीं रहेगा। कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स याद रखना है कि इंडिया का एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट जो है उससे अपेडा का एक्सपोर्ट कंपेयर जो इसके अंतर्गत जो है, इस संस्था के अंतर्गत है, वो कम ही रहेंगे, ध्यान रखना। सबसे ज़्यादा हमारे मार्केट्स में यदि हम लोग देखें तो हमारा टॉप मार्केट है बांग्लादेश, ठीक है, फिर यूएई यूनाइटेड अरब अमीरात, फिर सऊदी अरब, फिर यूएसए। ये चार पांच एटलीस्ट मार्केट्स हमारे याद रखना एक्सपोर्ट के कौन से हैं। बेशक तुमने खूब पढ़ा होगा इन इकोनॉमी में एग्रीकल्चर, बहुत सारी चीज़ें पढ़ी होंगी, लेकिन कुछ चीज़ें कई बार हम मिस कर जाते हैं जो कि थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखना। अब वो पूछ सकता है कि हम लोग बासमती राइस कहाँ दे रहे हैं, कौन से देश में? सऊदी अरब में दे रहे हैं, ईरान में दे रहे हैं, ठीक है, बेनिन, चाइना वगैरह में भी जाता है। उसके बाद में वीट बांग्लादेश में सबसे ज़्यादा जा रहा है, इंडोनेशिया में जा रहा है, मक्का बांग्लादेश में जा रहा है, जी हाँ, ग्राउंड नट इंडोनेशिया में जाता है, वियतनाम वगैरह में। दालें यदि हम लोग देखें तो बांग्लादेश में जा रहा है, प्रोसेस्ड वेजिटेबल्स यूएसए में जा रही हैं। तो ये सब कारण जो है अच्छे से याद रखना, यही कारण है कि बांग्लादेश जो है कंपेरेटिवली बहुत ज़्यादा हमारे लिए एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन बन गया है। फिर एक वर्ड और आता है इसी में, कार्डेनॉल क्या होता है? तो कार्डेनॉल जो है याद रखना है, ये एक ऐसा केमिकल उद्योग है जहाँ पर हम बात कर रहे होते हैं, आ, मतलब एक ऐसा उद्योग है स्पेशली जो हमारे कैश्यू नट्स होते हैं उनसे लिक्विड इसका ये निकाला जाता है, एक ऑयल की तरह आप मान के चलिए, जिसका इस्तेमाल अलग अलग रेजिन्स, रबर कंपाउंडिंग, वेरनी जो वार्निश होते हैं, पेंट होते हैं, पेंट वगैरह, पेंट इंडस्ट्री वगैरह में इसका यूज़ किया जाता है। तो ये शब्दों को कहीं लिख लेना। अभी प्रीलिम्स आने वाला है, कुछ चीज़ें शॉर्ट में पढ़ो, ज़्यादा फ़ायदे में रहोगे। कुछ टेक्नोलॉजी है जैसे डायरेक्ट सीडिंग मेथड का संबंध किससे है, तो पैडी कल्टीवेशन का है भाई, सीधी सी बात है।
कि हम लोग नॉर्मली पानी वगैरह में जब आपने देखा होगा, नॉर्मल हम लोग खेतों में जब धान को लगाते हैं तो वो बिल्कुल उसके रोपण विधि से लगाते हैं, उसको प्रॉपर जो है प्लांटेशन की तरफ ले जाते हैं, उसमें पानी भी बहुत लग जाता है, ठीक है, अ, मज-, मतलब एक तरह से थोड़ा सा लेबर वर्क भी कंपेरेटिवली बहुत है, सॉइल की फर्टिलिटी पे भी बहुत ज़्यादा जो है सैलिनिटी वगैरह की कहानी बन जाती है, वो सब चीज़ कम हो जाएगी। एक अच्छी टेक्नोलॉजी सस्टेनेबल एग्रीकल्चर मेथड है, direct seeding method, paddy cultivation से रिलेटेड है। प्लास्टिकल्चर एक शब्द आजकल चल रहा है, एग्रीकल्चर सेक्टर में प्लास्टिक का जो यूज़ किया जा रहा है उससे रिलेटेड है ये। जैसे सीडलिंग्स की ट्रेज यूज़ करना, ग्रीन हाउस, अ, की एक फिल्म लगा देना, तो जो भी प्लास्टिक यूज़ कर रहा है वो एक प्लास्टिकल्चर है, इसके अपने खुद के नेगेटिव इम्पैक्ट्स होते हैं। एग प्रोडक्शन जो है उसमें आंध्र प्रदेश को आगे रखना है, फिर तमिलनाडु आएगा। वूल प्रोडक्शन में राजस्थान आगे है, फिर जम्मू कश्मीर है। उसके बाद में, अ, Palamuru Rangareddy lift irrigation project, ये कृष्णा रिवर पे आपको देखने को मिलेगा, तेलंगाना स्टेट में है। अक्कदी सालू ये शब्द क्या है? तो ये एक इंटरक्रॉपिंग सिस्टम है। इंटरक्रॉपिंग सिस्टम में जनरली हम क्या करते हैं कि जो भी कोई फसल लगा रहे हैं, सॉइल कंजर्वेशन टेक्निक्स में यूज़ किया जाता है, तो उसमें हम जो भी फसल लगाई उसके बीच में दूसरी फसल भी हम पैरेलली साथ में लगा देते हैं। तो कई बार क्या होता है, एक टाइम पे खेत पूरा खाली नहीं रहता, सॉइल इरोजन जो है वो प्रमोट नहीं होता, क्योंकि यदि पेड़ पौधे लगे रहेंगे मिट्टी पे तो जड़ जो है उसे बचा के रखेगी। तो उसके साथ साथ इंटरक्रॉपिंग सिस्टम किसी और के साथ भी, दूसरी फसलों के साथ भी आप लगा सकते हो। ये इंटरक्रॉपिंग सिस्टम है, कर्नाटक का है, और कोशिश हम इसमें कर रहे होते हैं कि हमें बार बार फिर पेस्टिसाइड वगैरह यूज़ नहीं करने होते हैं, तो पेस्टिसाइड्स वगैरह के भी जो है कम होगा, मतलब सॉइल का कंजर्वेशन या सस्टेनेबल एग्रीकल्चर की तरफ आप इसको ले जा सकते हो। प्रेस मड शब्द आपको मिलेगा। ये प्रेस मड जो है शुगर इंडस्ट्री से निकला हुआ बाई प्रोडक्ट है, ऑर्गेनिक मटेरियल होता है, एग्रीकल्चर वगैरह में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। फिर अभी मैं बात कर रहा था नेशनल टर्मरिक बोर्ड के बारे में, ये किस मंत्रालय के अंतर्गत आएगा? कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में। भारत सबसे बड़ा लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, अ, टर्मरिक का, ये बात आपको याद रखनी है। इसके बाद में zero budget natural farming, chemical free agriculture use करना, मतलब एग्रीकल्चर में केमी-, केमिकल को हमें यूज़ नहीं करना है, उसका मेन कॉन्सेप्ट ये है। चार से पांच चीज़ें हैं इसमें, जैसे जीव मित्र करके जो है, अ, जीवामृत जिसमें आप बोल सकते हो, और बीजामृता, और उसके बाद में आच्छादना और वापसा करके जो है ये शब्द चार यूज़ करेंगे हम इसमें। क्या होते हैं? तो जो जीवामृता जो है इसमें काउ डंग, जैगरी वगैरह, मतलब एक खाद बनाना है ऑर्गेनिक। फिर पेस्ट मैनेजमेंट में जिसमें नीम की लीव्स पत्तियां जो है यूज़ कर सकते हो, तंबाकू की पत्तियां को यूज़ कर सकते हो, पेस्ट मैनेजमेंट करना वो बीजामृत में आएगा, बीजामृता में आएगा। और जो आच्छादना है उसमें हम मल्चिंग कर रहे होते हैं। मल्चिंग मतलब क्या, नॉर्मली आपको मैं बताता हूँ, जैसे ये देखो इधर, जब हम क्या करते हैं, पेड़ पौधे जो जैसे मान लो फसल लगी हुई है तो फसल को हम घास वगैरह से ढक देते हैं, जी हाँ, ताकि पानी का लॉस ना हो। जैसे आपने आज कोई फसल है, अब उसमें आज बारिश मतलब पानी दिया आपने, इरिगेशन किया, तो सनलाइट तो उसको ख़त्म कर देगा जल्दी, तो हम घास से उसको ढक देते हैं। जी सर, मल्चिंग कर देते हैं, पूरी सॉइल को ढक देना, कवर कर देना ग्रास से। कोई आजकल तो मल्चिंग जो है प्लास्टिक पॉलीथीन वगैरह से भी यूज़ करने लगे हैं, तो उसमें जो है वाटर का लॉस भी नहीं होता, बीमारियां जो है कम फैलती हैं, ये सारी चीज़ें। हालांकि टिलेज वगैरह सब मैं पढ़ाऊँगा अभी आपको, आगे बढ़ते हैं। तो जीवामृत जो है ये समझ में आ गया आपको, काऊ डंग और बीजामृत में पेस्ट मैनेजमेंट, नीम लीव्स वगैरह हम यूज़ कर रहे होते हैं। ओवरऑल हमें एक ऑर्गेनिक फर्टि मतलब ऑर्गेनिक फार्मिंग की तरफ, मतलब एक तरह से जीरो बजट, हम नेचुरल फार्मिंग कर रहे हैं, पुराने ट्रेडिशन वाली फार्मिंग कर रहे हैं, और इसमें कोई भी हम सॉइल को कंजर्वेशन टेक्निक के तहत भी हम इनको यूज़ कर सकते हैं। हम लोग क्या कर रहे हैं, नॉट डिस्ट्रॉयड बाय टिलिंग, मतलब क्या कि जो मिट्टी है उसको हम क्या करते हैं नॉर्मली कल्टीवेटर से पूरी कल्टीवेट कर देते हैं। ये ये देखो, ये ट्रैक्टर वैक्टर चला के जो है पूरा इसको सब, इसमें क्या होता है फिर कार्बन कंटेंट भी चला गया, जी सर, कार्बन सब खत्म हो गया, जो ऑर्गेनिक कंटेंट है सॉइल का वो भी सब चला गया। तो ये टिलेज वाली बात करते हैं, इसको हम कहते हैं टिलेज बनाना, जी सर, मतलब पूरी जो है जुताई कर देना एक तरह से, बुआई वगैरह के पहले वाली जो कहानी है। लेकिन एक नई आज के सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस में क्या बोला जाता है कि ये मत करिए आप, जो भी फसल लगी हुई है पुरानी वाली उसको काट के आप वैसे ही छोड़ दीजिए, उसमें आप पानी वगैरह देंगे तो वो सड़ेगा, डिकम्पोज होगा और वो एक ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र की तरह भी काम करेगा और हमारी सॉइल भी कंजर्व बनी रहेगी। तो ज़ीरो टिलेज वाला जो कॉन्सेप्ट है वो यही है कि जब उसमें ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं तो भाई अब घास वगैरह रहेगा तो क्या रहेगा, मतलब जो सूखा घास वगैरह रहेगा, पुरानी फसल जो रहेगी वो वाटर को होल्ड अच्छे से करेगी। उसके बाद में सॉइल इरोजन कम होगा, ठीक है, सॉइल की जो मतलब हेल्थ है वो अच्छी हो जाएगी, आपको उतना ही फर्टिलाइज़र कम देना पड़ेगा, जी सर। और मिट्टी जो है सॉइल इरोजन भी कम होगा, मिट्टी बहेगी नहीं क्योंकि वो पूरी मिट्टी जो है आपकी लूज़ नहीं हुई है, वो बंधी हुई है इन पुरानी वाली फसल से। तो नो टिलेज जो है एक अच्छी चीज़ है, नो टिलेज एक अच्छी चीज़ है कि आप ये ट्रैक्टर वगैरह की मदद से पूरी सॉइल को ऊपर नीचे नहीं कर रहे हो, क्योंकि पूरे जो टॉप सॉइल है, ह्यूमस वगैरह मिनरल्स वो सब इधर उधर डिस्टर्ब हो जाते हैं ऐसे में। तो इस चीज़ को जो है आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो हम जो पढ़ रहे थे कि इसमें लास्ट वाले में हम क्या कोशिश कर रहे हैं कि हम लोग मल्चिंग करने की प्रोसेस कर रहे हैं, मतलब हम उसे सॉइल को कवरिंग बढ़ा रहे हैं, सॉइल की कवरिंग को बढ़ा रहे हैं, हम उसको डिस्ट्रॉय नहीं कर रहे हैं टिलिंग से। जी हाँ, इससे हमें फिर हमारी इरिगेशन की रिक्वायरमेंट्स भी कम हो जाएंगी, पानी की जो है अवेलेबिलिटी वो बहुत अच्छे से जो है हम इंश्योर कर सकते हैं।
सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशन, अब भाई इसमें क्या है, इंटेंसिफिकेशन, कोई चीज़ को इंटेंसिफाई कर देना, बड़े स्तर पर लगा देना, बहुत ज़्यादा इंटेंसिवली उसको यूज़ कर देना। मतलब इसमें हम लोग यील्ड्स ज़्यादा करने की उसमें मतलब क्रॉप ज़्यादा लगा देते हैं किसी पर एरिया में। जी सर, और ऑर्गेनिक मैन्योर का बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं इसमें हम लोग, थोड़ा लेबर इंटेंसिव है लेकिन प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए है ये। तो इंटेंसिफिकेशन को अच्छे से याद रखना, इसमें यील्ड बढ़ती है। जी सर, ऑर्गेनिक मैन्योर का ज़्यादा यूज़ होता है, लेबर इंटेंसिव है ये। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, इसमें एक एक दूरी दूरी पर आपको ऐसी फसल नहीं लगानी होती, एक ही जगह पर आप मल्टीपल पौधों का रोपण भी कर सकते हैं। इंटेंसिफिकेशन, तीव्र गहन ज़्यादा जिसको हम कह सकते हैं। लास्ट ईयर मैंने बताया था एक बायोफ्लॉक टेक्नोलॉजी का संबंध क्या है, तो जो फिश मछली पालन होता है उसका जो वेस्ट निकलता है उसको आप यूज़ कर सकते हो, आ, एक तरह से आप कह सकते हो एग्रीकल्चर वगैरह में भी। तो जो फिश का वेस्ट है वो कन्वर्ट किया जाता है यूज़फुल न्यूट्रिएंट्स में। इसमें फिर कई बार हम ऐसी एक टेक्नोलॉजी जिसमें हम प्रोडक्टिविटी ज़्यादा करते हैं और साथ ही साथ फिश फार्मिंग में इसमें क्या होता है कि बार बार पानी को हमें बदलना नहीं पड़ता। जी सर, तो इस चीज़ को भी जो है थोड़ा ध्यान रखना। बायोफ्लॉक टेक्नोलॉजी एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, फिश फार्मिंग से रिलेटेड है, फिश के वेस्ट से रिलेटेड है। ये कुछ कीवर्ड्स हैं जो कि अच्छे से याद रखना है आपको। फूड फोर्टिफिकेशन, ये भी बहुत न्यूज़ में रहा है। हमें मालूम है कि भोजन तो हमें आफ्टर ग्रीन रेवोल्यूशन मिल गया था, हरित क्रांति का हमने प्रोडक्शन बहुत अच्छा कर लिया था, लेकिन ये चीज़ हम अक्सर भूल जाते हैं कि हमारे पास सारे क्रॉप्स हैं, सारे फूड ग्रेन्स हैं, लेकिन उसमें अभी न्यूट्रिशन की कम, कमी है। तो हिडन हंगर, अभी भूख तो मिट गई लेकिन छुपी हुई भूख बाकी है। तो फूड फोर्टिफिकेशन का ये कॉन्सेप्ट है कि इसमें हम लोग कोई भी जो क्रॉप है हमारा, जैसे राइस है, उसमें विटामिन्स, मिनरल्स, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स अलग से ऐड करते हैं। जैसे स्कूल्स वगैरह में ये योजनाएं चला सकते हैं, चाइल्ड केयर इससे बेहतर हो सकता है। मतलब आप एक तरह से आप याद रखना कि क्रॉप में फूड, फूड ग्रेन्स जो है उसमें आप अलग से ऐड कर रहे हो मिनरल, दैट इज़ फोर्टिफिकेशन। अच्छे से याद रखना, राइस फोर्टिफिकेशन एक एग्जाम्पल बन सकता है इसका। एग्रीस्टेक, इसमें कलेक्शन ऑफ डिजिटल डेटाबेस है और स्पेशली एक फार्मर आईडी बनाने की बात करता है जो कि आधार से लिंक रहेगा और बेहतर डिजिटाइजेशन को बढ़ावा देने के लिए है ये। इसके बाद में फिशरी सर्वे ऑफ इंडिया कहाँ है, तो मुंबई में है। National fisheries development board Hyderabad में है, ये मैच द कॉलम टाइप का क्वेश्चन बन सकता है। कोस्टल एक्वाकल्चर अथॉरिटी जो है वो चेन्नई में है। गोपाल रत्न अवार्ड का संबंध लाइव स्टॉक डेयरी सेक्टर से है, याद रखना। राष्ट्रीय गोकुल मिशन, ये कंजर्वेशन ऑफ बोविन ब्रीड्स मतलब ओवरऑल मिल्क प्रोडक्शन दुधारू पशुओं को बेहतर करने से है। फिर कई बार क्या होता है, आ, कुछ टेक्नोलॉजी और हैं जैसे वर्टिकल फार्मिंग वगैरह करते हैं हम लोग। कई बार पानी में जो न्यूट्रिएंट रिच सॉल्यूशन बना लेते हैं हम लोग, जो पूरे न्यूट्रिएंट्स हैं वो पानी में ही मिला देते हैं। तो पानी में जब खेती कर रहे होते हो आप, हाइड्रोपोनिक्स कहते हैं उसको, हाइड्रो, हाइड्रो शब्द को याद रखना।
मतलब उसमें हम लोग सारे न्यूट्रिएंट्स जो है पानी में ही मिला, मिला देते हैं ताकि जो है सॉइल वगैरह की ज़्यादा आवश्यकता ना पड़े हमें। उसके बाद में एक एरोपोनिक्स होता है जिसमें हम लोग बात कर रहे होते हैं कि जो रूट्स हैं वो एक तरह से ग्रो कर रही होती हैं ह्यूमिड एनवायरनमेंट में विदाउट सॉइल, सॉइल की यहाँ पर आवश्यकता नहीं है। जी सर, एरोपोनिक्स एयर के बारे में बात कर रहे हैं आप। एक्वापोनिक्स में क्या होता है ध्यान रखना, हाइड्रोपोनिक एक्वापोनिक थोड़ा सा अलग है। एक्वापोनिक्स में कॉम्बिनेशन है एक तरह से ये, मतलब इसमें जो है फिशेज, प्लांट्स, बैक्टीरिया का भी यूज़ कर रहे हैं। फिश जो है वो क्या करती है कि जो वेस्ट अपना जब क्रिएट करती है तो वो ही यूज़ हो जाता है, उससे रिलेटेड पानी यूज़ हो जाता है। जी सर, तो वो एक ऑर्गेनिक खाद की तरह भी काम करेगा। एग्जैक्टली, तो पानी भी है यहाँ पर और यहाँ पे फिशरीज़, प्लांट्स, बैक्टीरियाज वगैरह इनका कॉम्बिनेशन है। तो इस चीज़ को जो है थोड़ा सा याद रखना है। इसके बाद में नॉर्मली यदि हम लोग देखें तो आ, हमारे पौधों को यहाँ पर खाद मिल रहा है डायरेक्टली, तो यहाँ पर एयर के साथ और वाटर का दोनों का कॉम्बिनेशन कर दिया है हमने। जी सर, तो प्रोड्यूस ये फिश जो है वो अमोनिया रिच बनाती है, अमोनिया से फिर वो नाइट्रेट वगैरह बनता है, नाइट्रेट हमें पता है प्लांट्स की ग्रोथ के लिए ज़रूरत होती है। तो ये तीनों चीज़ें जो हैं एक्वापोनिक्स, हाइड्रोपोनिक्स और एरोपोनिक्स, ये वर्टिकल फार्मिंग की कैटेगरीज होती हैं। वर्टिकल फार्मिंग का प्रकार है ये। वर्टिकल फार्मिंग मतलब किसी भी, वैसे मान लीजिए मैं टॉवर्स बना दूं और वहीं पर इनका फॉर्मेट, मतलब मुझे मिट्टी पे नहीं लगाना है, तो मेरा जब स्पेस जो है वो कम हो रहा है, कम बच रहा है, स्पेस कम यूज़ हो रहा है। जी हाँ, और ये एक बहुत अच्छी टेक्निक है जहाँ पर मिट्टी जब सॉइल कंजर्वेशन करना हो तो उसका एक बेहतर ये तरीका है, सॉइल को कंजर्व किया जा सकता है। जी सर, या जहाँ पर सॉइल की अवेलेबिलिटी नहीं है, लिमिटेड है, वहाँ पर इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। तो इन सब चीज़ों को जो है आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखना। ये बेसिक वर्ड हैं, इनको पढ़ के जाना है, अभी प्रीलिम्स के पहले एग्जाम में डायरेक्ट आ सकते हैं। तो वर्टिकल फार्मिंग में एरोपोनिक्स, एक्वापोनिक्स और हाइड्रोपोनिक्स आएगा। जी सर, इस चीज़ को जो है थोड़ा सा ध्यान रखना। सिर्फ पानी की बात करेगा तो हाइड्रो आएगा, एक्वा में फिर वो फिशेज वगैरह का भी रोल रहेगा। एक स्पाउिंग करके एक वर्ड है, स्पॉनिंग करके, इसका संबंध एक्चुअल में जब हम मशरूम कल्टीवेशन करते हैं ना, तो मशरूम जब कल्टीवेट करते हैं तो उस प्रक्रिया में ये इस्तेमाल होता है। तो ये शब्द आ सकता है कि स्पाउनिंग जो है शब्द वो कहाँ है। तो ये एक ऐसे ऐप्स हैं जिसमें हम मशरूम वगैरह को जब लगा रहे होते हैं उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, उसके बाद में नो टिलेज फार्मिंग मैंने आपको बता दिया कि खेतों में डायरेक्ट जब हम कोई क्रॉप खत्म होता है तो उसको डायरेक्ट हम इसी सॉइल को बाहर निकाल देते हैं, तो ये टिलेज है, इसको नहीं करना है, that is no tillage farming. तो ये सस्टेनेबल agriculture farming की प्रैक्टिसेस होती हैं। लास्ट में ये दो मैंने आपको टेबल दे दिए हैं, रबी क्रॉप कौन कौन से होते हैं। देखो कुछ एक्सेप्शंस भी बन सकते हैं, फार्मर अपनी ज़रूरत के हिसाब से लगा देता है, लेकिन आप ये याद रख सकते हैं। तो रबी क्रॉप्स आपके सामने मेज़ वगैरह जो जितने भी हैं, क्यूमिंग है, वीट है, फेनुग्रीक, ग्राम, ओनियन वगैरह सब इसमें आएगा। रबी क्रॉप्स याद रखना, टेम्परेचर कम होता है, रेनफॉल कम होती है, ठंड के समय लगता है। रबी भैया ठंड में खड़े हैं, ऐसे याद रखो। खरीफ खराब फसल याद रखना, तेज बारिश, हैवी रेनफॉल, मतलब अब रेनफॉल कब होती है तो तुम्हें जून से लगा के आगे का मंथ भी याद हो गया।
पूरे अक्टूबर नवंबर तक। उधर वो वाला किस में चला जाएगा, ठंड कब लगती है, नवंबर दिसंबर में, उस समय रेनफॉल कम होता है तो उधर बारिश की रिक्वायरमेंट भी कम है। यहाँ पर हमें वाटर भी जो है, वाटर जो है ज़्यादा चाहिए, रेनफॉल जो है ज़्यादा चाहिए, टेम्परेचर ज़्यादा चाहिए, एटलीस्ट 22 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा चाहिए। तो सारी चीज़ें इसमें आ जाएंगी। तो खरीफ रबी का कॉम्बिनेशन भी याद रखना। शांति से देखोगे तो मैंने सारे क्रॉप्स के प्रोडक्शन स्टेट वाइज, वर्ल्ड में पूरा सिनेरियो, अलग अलग जो ये दालें होती हैं उनके नाम, उनके प्रोडक्शन, उसके अकॉर्डिंग पूरी सीजनैलिटी के हिसाब से, फिर ये आपके जितने भी ऑयल सीड्स हैं, पाम वगैरह के बारे में, टोबैको, सारे बोर्ड जितने भी होते हैं। जी सर, इसके बाद में अपेडा का जो काम है उससे रिलेटेड ये सारी चीज़ें। एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है कि कुछ जीआई टैग्स वाले मैंगो हैं तो उनके क्वेश्चन भी बन सकते हैं कि दशहरी मैंगो का ओरिजिन, जरदालू मैंगो कहाँ है, खिरसापति मैंगो कहाँ है, फजली मैंगो कहाँ है, लक्ष्मण भोग कहाँ है, दल्ले कुरसानी वगैरह कहाँ है। तो ये अच्छे से याद रखना। कहाँ कहाँ एक्सपोर्ट जा रहे हैं इनको भी आप लोग पढ़ सकते हो। तो ये कंटेंट खुद निकालोगे आठ से दस घंटे लग जाएंगे, बिलीव करिए। और कमेंट ज़रूर करना नीचे कैसा लगा वीडियो। ये पीडीएफ आपको नीचे मिल जाएगा और साथ में ये कोड मेरा हमेशा यूज़ करें आप। पचास परसेंट का डिस्काउंट आप लोगों के लिए चल रहा है। टॉप एजुकेटर्स हर सब्जेक्ट के लिए हैं। Complete GS CSAT test series सब कुछ मिल जाएगा। सारे बैचेस जो हैं आप अटेंड कर सकते हैं और सब्सक्रिप्शन लेकर अपने घर बैठे इंडिया के टॉप एजुकेटर से पूरी तैयारी कर सकते हैं। ध्यान रहे, जब भी आप इस वीडियो को देखें उस समय भी कुछ ऑफर आपके लिए अवेलेबल होगा तो नीचे आपको लिंक में मिल जाएगा। सो सब्सक्रिप्शन लेकर आप अपनी प्रिपरेशन को आसान बना सकते हैं। Thank you so much. और वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं कमेंट में। बहुत बहुत धन्यवाद।